हेलो हाय नमस्ते, आप सभी का स्वागत है let's crack UPSC CSE के platform के ऊपर। मेरा नाम है pratik nayak और हम कंटिन्यू कर रहे हैं concise comprehensive course on Tamil Nadu board book, जहां हम लोग ने ancient history के बारे में डिस्कस किया था। पिछले session के अंदर हम लोग बात कर रहे थे गुप्ताज और पोस्ट गुप्ता के बारे में। आज के क्लास के अंदर कंटिन्यू करेंगे, बट समझने की कोशिश करते हैं क्रोनोलॉजिकली की फर्दर डेवलपमेंट कैसे हुआ। तो in the previous classes we had discussed about the post Gupta period, और मैंने आपको बताया था कि जो क्रोनोलॉजिकली हम लोग जब इतिहास को पढ़ते हैं तो मैंने आपको गुप्तास के बारे में पढ़ाया था। गुप्तास बेसिकली एक ऐसा पीरियड था इंडियन हिस्ट्री को लेके जहां गोल्डन एज के कंसीव को, आइडिया को भी कंसीव किया गया। वो जो गोल्डन एज का आइडिया था वो कंसीव होते होते आगे चलता है और 550 के बाद ऐसा कहा गया कि इंडिया के अंदर फ्यूडलिज्म की शुरुआत हुई। ये फ्यूडलिज्म के अंदर हम लोग पोस्ट गुप्ता पीरियड के अंदर चले जाते हैं। ये पोस्ट गुप्ता बेसिकली एक ऐसा पीरियड था जिसे हर्षवर्धन के राइज के रूप में भी पहचानते हैं। और पिछले क्लास के अंदर हमने आपको हर्षवर्धन के बारे में बताया था कि हर्षवर्धन कैसे पावर के ऊपर आया, इसकी क्या ओरिजिन रहती है और किस तरह से वो सत्ता के ऊपर आने के बाद अपने आप को डोमिनेट करवाता है। इसी के कंटिन्यूएशन में हमने ये समझने की कोशिश की थी कि the post Gupta period total तीन फेजेस के अंदर पढ़ा जा सकता है। पहला पीरियड है the period between 550 to 750, साढ़े पाँच सौ से लेके साढ़े सात सौ के पीरियड के बीच में। दूसरा पीरियड अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो वो आएगा 750 टू 1000 तक। और तीसरा पीरियड अगर आप समझिए तो वो हमें देखने को मिलता है that is the period between 1000 to 1200। तो मूलतः से हम लोग बात कर रहे हैं इन तीन पीरियड्स के बीच में। हमने हर्षवर्धन के बाद वाली जो कहानी है उसको समझने की कोशिश की है और आज हम लोग आगे चलेंगे कि हर्षा के बाद वाले पीरियड में क्या हुआ एग्जैक्टली सर। ओके, तो हर्षा के कंटेम्प्रेरी दो डायनेस्टीज हुआ करती थी। एक तो चालुक्यस आपको देखने को मिल जाएंगे, चालुक्यस के साथ साथ पल्लवास, बट उनको हम लोग अभी थोड़ी देर तक ब्रेक लगाते हैं और समझते हैं कि चालुक्यस पल्लवास का जब डेवलपमेंट हुआ, इनके कंटेम्प्रेरी पीरियड के अंदर साढ़े सात सौ से हजार के बीच में भी डेवलपमेंट हो रहा है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, the period between the post Gupta and the Harsha और जो ट्रांजिशन पीरियड चल रहा है उसको तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर रहे हैं और हम लोग नॉर्थ साउथ की हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं। नॉर्थ साउथ का हिस्ट्री का मतलब यह है कि डीप डाउन साउथ इंडिया किस तरह से डेवलपमेंट हुआ। तो हमने आपको पिछले क्लास के अंदर बताया था कि साढ़े पांच सौ से साढ़े सात सौ के बीच में अगर हम लोग इतिहास को समझने की कोशिश करते हैं तो this is the period where Harsha is dominating in north India. Harsha के कंटेम्प्रेरी अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो हमें देखने को मिलेंगे यहाँ साउथ के अंदर चालुक्यस, चालुक्यस जो कल्याणी के, सॉरी वटापी के अंदर रूल कर रहे थे, पुलकेशिन जैसे राजा हुआ करते थे, और चालुक्यस के कंटेम्प्रेरी के पल्लवास, ठीक है ना, समझे। बट हम लोग इसके ऊपर ना जाते हुए हम लोग मूलतः से ये चालुक्यस और पल और पल्लवास की जो इतिहास है, जो पीरियड बिटवीन 750 टू 550 के बीच में रह रही है, उसको अभी थोड़े टाइम तक ब्रेक लगाते हैं और नॉर्थ इंडिया के अंदर ही क्या-क्या पॉलिटिकल चेंजेस हो रहे हैं उसको देख रहे हैं। तो साढ़े पांच सौ से साढ़े सात सौ के बीच में हर्षवर्धन तो डोमिनेटिंग पोजीशन के ऊपर था, बट जैसे ही हम लोग आगे देखते हैं 750 टू 1000 तक के पीरियड तक आते आते इस पीरियड में हमें देखने को मिल रहा है कि हर्षा की जगह नॉर्थ इंडिया के अंदर कन्नौज को लेकर स्ट्रगल चल रही थी। ये कन्नौज की स्ट्रगल को लेकर वी विल फाइंड कि तीन डायनेस्टीज फाइट करेगी, जिसे हम लोग कहते हैं कन्नौज ट्रायंगल के रूप में। ये डायनेस्टीज के अंदर आपको बंगाल के अंदर पाल डायनेस्टी देखने को मिलेगी, दक्खन के अंदर देखोगे तो राष्ट्रकूट डायनेस्टी देखने को मिलेगी, जो उस पीरियड के अंदर महाराष्ट्र से वी विल सी की रूल कर रहे थे। And we will also find कि आज के राजस्थान गुजरात वाले रीजन के अंदर आपको देखने को मिलेंगे गुर्जर प्रतिहार। ये तीनों के तीनों डायनेस्टीज के बीच में लड़ाई चल रही है, इसी को ही कहते हैं ट्राईपार्टेट स्ट्रगल। क्या कहते हैं? ट्राईपार्टेट स्ट्रगल। ये ट्राईपार्टेट स्ट्रगल क्यों चल रही थी? क्योंकि इन तीनों के तीनों डायनेस्टीज के राजाओं को पकड़ना था और जीतना था कन्नौज, क्योंकि हर्षा के मृत्यु के बाद जो परिस्थिति क्रिएट हुई है उसमें गुर्जर प्रतिहार नॉर्थ इंडिया के जो शासक थे इनको लग रहा था कि कन्नौज के राजा वो बने। राष्ट्रकूट जो दक्खन के राजा हुआ करते थे, ये राष्ट्रकूटों को भी लग रहा था कि हम राजा बने, और साथों साथ पाल डायनेस्टी जो बंगाल के अंदर निकल के आई थी उनको भी लग रहा था कि हम राजा बने सर। ओके, तो हम क्या कर रहे हैं कि 750 टू 1000 का जो नॉर्थ इंडिया का जो पीरियड है वो देखते हैं। जैसे जैसे आगे जाएंगे तो हिस्ट्री इन साउथ इंडिया, जो दक्षिण भारत के अंदर जो डेवलपमेंट हो रहे थे उसके ऊपर अलग से चर्चा करेंगे। जैसे हमने पिछले क्लासेस के अंदर भी संगम पीरियड के समय की जो हिस्ट्री है उसको इस तरह से ही डिस्कस किया था सर। ओके, तो आज हमारा क्लास जो होगा वो मेनली पाल डायनेस्टी सेंट्रिक होगा, राष्ट्रकूट डायनेस्टी सेंट्रिक होगा, और समझेंगे कि पालों का और राष्ट्रकूट का भारतीय इतिहास में क्या योगदान रहा है, what has been their contribution to the Indian history, how they have helped in the conservation and development of architecture. इनकी पॉलिटिकल हिस्ट्री के ऊपर से भी सवाल आ चुका है यूपीएससी के अंदर, प्रीलिम्स के अंदर। अगर आप 2022 या 21 का पेपर देखोगे तो डायनेस्टीज के राजाओं के ऊपर से भी यूपीएससी के द्वारा सवाल पूछा गया है, तो उनके ऊपर भी चर्चा करेंगे विस्तृत से। पर चलने से पहले मैं आपको फिर से वेलकम करूंगा कि अगर आप अनअकैडमी के platform जुड़ना चाहते हो तो this is a golden opportunity for all of you guys, क्योंकि अनअकैडमी आपको दे रहा है बहुत बेहतरीन से बेहतरीन डिस्काउंट। ये डिस्काउंट इनफैक्ट अगर आप अनअकैडमी पे ये कोड यूज करोगे PNLIVE तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। अभी 30% डिस्काउंट आपको अवेल किया जा रहा है if you join the Aarambh batch. ये ये टॉप बैच है अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा, और इसमें आपको कुछ नहीं करना है, ये कोड यूज करना है PNLIVE। ये कोड को यूज करोगे और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। ये बैच के अंदर अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स के साथ आपके लिए बहुत ही हैंड क्राफ्टेड ये गाइडेंस आपको दिया जाएगा। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो you can call on this number eight five eight five eight five eight five eight five. हमारी टीम आपको जरूर से हेल्प कर देगी इसको लेके सर। खैर, तो बात आगे चलती है और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे जो डेवलपमेंट हुआ है precisely with reference to the Gurjar Pratihara and Pala, उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। बट आपको अनअकैडमी के बारे में बता देता हूं। इनफैक्ट हमारे पास अभी नए कॉम्बो Subscription भी है, इसके अंदर भी आपको एक्सटेंशन दिया जा रहा है। आप इनफैक्ट है ना प्लस का कॉम्बो ले सकते हो, जहां आपको ऑप्शनल भी कवर करवा दिया जाएगा।
जहां आपको Optional Test Series, सी सेट सब कुछ इकट्ठा होके 50,000 के अंदर आपको ऑलमोस्ट कवरेज दिया जा रहा है और you have got extension offer for six months as well. इसी तौर के ऊपर अगर आप डेडिकेटेड मेंटर लेना चाहते हो, जिसे हम लोग आइकॉनिक मेंटरशिप के रूप में पहचानते हैं, उसके अंदर भी आपको सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज के अंदर बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव आपको अवेलेबल कराया जाएगा कोर्स और इसमें आप one to one live mentorship ले सकते हो, डाउट्स एजुकेटर्स के साथ पूछ सकते हो, आंसर राइटिंग, प्रिंटेड नोट्स आपको मिल जाएगी। खैर नोट्स तो कोई भी स्टूडेंट को मिलती है, वो चाहे प्लस स्टूडेंट हो या आइकॉनिक हो। आइकॉनिक वाले को हम लोग खाली फिजिकल नोट्स देते हैं प्रिंटेड फॉर्मेट में, या जो प्लस के स्टूडेंट्स हो जिन्होंने आइकॉनिक नहीं लिया है उनको नोट्स तो दी जाएगी पर सॉफ्ट कॉपी के अंदर मिल जाएगी सर। खैर बाकी हमारी नई बैचेस शुरू हो रही है, यहाँ पे पाथफाइंडर की बैच है, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो। And if you got any queries you can call on this number, use this code for maximum discount. मैं आपका साथी हूँ, आपका दोस्त हूँ, आपका गाइड हूँ, आपको हेल्प करूंगा in understanding and comprehending the whole of the history as well and other subjects as well. बाकी आप हमारे ऑफलाइन सेंटर में भी आ सकते हैं, यहाँ पे भी आपको UPSC का बहुत ही top most quality of guidance दिया जाएगा और हमारे ऑफलाइन के टीचर्स भी बहुत बेहतरीन हैं, वो आपको हेल्प करेंगे। चलिए सर, ओके। उसके सिवाय हम लोग ने नया UPSC का EPFO का कोर्स लॉन्च किया है, क्योंकि अभी रिसेंटली EPFO के अंदर नई वैकेंसीज आई है, सात साल के बाद ये वैकेंसीज आई है। तो अगर आप जुड़ना चाहते हो EPFO के कोर्स के अंदर तो भी आपको इनफैक्ट बहुत ही डिस्काउंटेड रेट्स के अंदर अवेलेबल कराया जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर क्लिक कर सकते हो, EPFO के अंदर जा सकते हो और ये कोड को जरूर से यूज करेगा। ये कोड आप कोई भी अनअकैडमी Subscription के लिए यूज कर सकते हो, इट्स नॉट नेसेसरी कि आपको एक ही पॉइंट ऑफ व्यू से करना है। बाकी टेस्ट सीरीज अगर आप अपियर करना चाहोगे तो टेस्ट सीरीज भी हम लोग ने आपको दिया है सर, ओके। इसमें भी आप इनफैक्ट ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट के साथ यूज कर सकते हो सर। खैर चलते हैं आगे और हम लोग देख रहे थे रीजनल किंगडम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से और समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से अलग अलग डायनेस्टीज का डेवलपमेंट हुआ। ये डायनेस्टीज के अंदर पाल डायनेस्टी का ओरिजिन कैसे होता है, ये पाल डायनेस्टी कैसे रूल करती है और बंगाल को कैसे रिवाइव करेगी सर, ओके। तो आज पालों के ऊपर चर्चा क्यों हो रही है, क्योंकि अगर आप इतिहास को उठा के देखोगे तो यू विल फाइंड कि पाल डायनेस्टी के ऊपर से सीधा सीधा सवाल UPSC के अंदर आ चुका है सर, ओके। दो बार सवाल आपको पूछा गया है, एक तो वी विल फाइंड कि नालंदा के ऊपर सवाल आया था और एक पाल डायनेस्टी के ऊपर से आया था। UPSC ने मेंस जीएस वन में शायद तक 2020 के अंदर या 2021 के अंदर ये सवाल पूछा था और पूछा था कि, कि Pala period is the most significant phase in the history of Buddhism in India. अब पाल डायनेस्टी कब थी सर, ओके। तो मैंने आपको बताया कि ये डायनेस्टी पोस्ट हर्षा पावर के ऊपर आती है और ये डायनेस्टी कंटेम्प्ररी थी for the tripartite struggle of Kannauj. Kannauj को जीतने के लिए पालों ने, गुर्जर प्रतिहारों ने और राष्ट्रकूटों ने सब ने अपने तरफ से प्रयत्न किए थे। They had tried their best to fight and control the regions of Kannauj as well. तो UPSC ने क्यों ये पूछा गया था सर, ओके। तो पाल डायनेस्टी करीबन एट्थ सेंचुरी से लेकर इलेवेंथ सेंचुरी तक पावर के ऊपर आती है सर, ओके।
और आठवीं शताब्दी के एंड से लेके या मध्य से लेके वी विल फाइंड कि करीबन 11 से लेके ट्वेल्थ सेंचुरी के ट्रांजिशन के पीरियड तक ये लोग पावर में रहेंगे। अब इनका पीरियड क्यों इतना सिग्निफिकेंट है? क्योंकि इन्होंने बुद्धिज्म को रिवाइव किया था। ये वो दौर था भारतीय इतिहास के अंदर जहां बुद्धिज्म उतना ग्रो नहीं कर रहा था। इंडिया के अंदर उस पीरियड के अंदर वैष्णविज्म से लेके बाकी सारे और कल्चरल ट्रेडिशंस का बहुत ग्रोथ होना शुरू हो गया था। And because of all this activities we will see कि जो पाल पीरियड है, ये पाल पीरियड का अपना खुद का एक रुतबा है और अपना खुद का एक महत्व है, क्योंकि इन्होंने बुद्धिज्म को पैट्रोनेट दिया। इनके समय पे ही बौद्ध विहारों का निर्माण हुआ, that is called as the Buddhist monasteries. ये बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज की मदद से पालों ने जो बुद्धिस्ट नॉलेज सिस्टम थी, बुद्धिज्म के अंदर की जो लिटरेचर सिस्टम थी, जो फिलोसफिकल डॉक्ट्रिन्स था, उसका कोडिफिकेशन किया। और नालंदा जैसी संस्था जिसको इनफैक्ट है ना हर्षा के बाद वाले पीरियड में एक डिक्लाइन झेलना पड़ा था, उसको पालों ने ही रिवाइव किया था। और नालंदा कंटिन्यू फ्लरिश करती रहती है करीबन ट्वेल्थ सेंचुरी तक। और ट्वेल्थ सेंचुरी में जब तुर्किश इन्वेजन हुए तब जाके नालंदा का डिक्लाइन हुआ। तो ओवरऑल हमें ये देखने को मिलता है कि पाल डायनेस्टी का अपना खुद का महत्व है। इसके लिए पालों के साथ आपको ये टॉपिक दिया गया है सर, है ना, समझे। तो what do we see over here कि नॉर्थ इंडिया के अंदर हर्षा के मृत्यु के बाद क्या हुआ, आज हम लोग वो देखेंगे सर। ओके, तो किताब लिखती है कि after the death of Harsha the Pratihars, the Pals and the Rashtrakuta in Deccan engaged in a triangular contest for the control of Ganga, Yamuna, Doab and the lands adjoining it. इस बेसिस के रूप में मैंने आपको बताने की कोशिश की कि गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट ये सब के सब कन्नौज को जीतने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं। ये बात यहाँ पे लिखी गई है। The Pals controlled the most of the areas of the eastern Gangetic plain and apart from earning revenue from agriculture, the Palas derived income from the wide commercial contacts in the Southeast Asia. क्योंकि ये दक्षिण पश्चिम एशिया के अंदर जुड़े हुए थे, तो आज के दक्षिण पश्चिम एशिया के अंदर एक एम्पायर निकल के आया था जिसका नाम था Shailendra empire sir. Okay, the South East Asian empire called Shailendra dynasty and Srivijaya empire. इसके साथ पालों के बहुत अच्छे रिलेशंस थे। वैसे क्यों थे? क्योंकि दक्षिण पश्चिम एशिया के अंदर जो डायनेस्टीज थी उनके साथ इनके व्यापारिक संबंध थे, दोनों के दोनों बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस को फॉलो कर रहे थे। So both of them were following the Buddhist traditions, that also created an impact. और इसके कारण भी हमें ये देखने को मिलता है कि पाल डायनेस्टी जो है उसकी एक इंपॉर्टेंस आपको बढ़ जाती है sir. Okay, so Buddhism in Bengal provided a link between Eastern Asia and the Eastern India and the Java Sumatra region. Okay ना, समझे। तो इस तरह से पाल डायनेस्टी की शुरुआत हुई। अब सवाल यह था कि पाल डायनेस्टी कैसे आई और कहां से निकल के आती है। तो अगर आपको हर्षा का पीरियड याद होगा तो हर्षा बेसिकली कन्नौज के ऊपर, सत्ता के ऊपर क्यों आया था सर? ओके, तो हमने आपको बताया था कि हर्षा कन्नौज के ऊपर नहीं आया था। ओरिजिनली हर्षा तो थानेसर से बिलोंग करता था सर, ओके। और थानेसर करके जो जगह है, ये जगह जहां से हर्षवर्धन के फादर ने रूल करना शुरू किया था ये पीरियड के अंदर। तो what is happening कि हर्षा जब थानेसर में शासन कर रहा था, वहां से वो कन्नौज की तरफ आया क्योंकि कन्नौज में उसकी बहन की शादी की गई थी और कन्नौज के ऊपर आक्रमण किया जाता है by the rulers of Bengal, है ना। तो ये बंगाल के शासक थे, गौड़ वंश का शासक, है ना। और गौड़ वंश के शासक के अंदर शशांक के बारे में मैंने आपको पिछले क्लास के अंदर बताया था कि शशांक ने जब आक्रमण किया तो आखिर में हर्षवर्धन कन्नौज के ऊपर आया। बंगाल के अंदर ये कहते हैं कि शशांक के पीरियड को हर्षा ने खत्म करवा दिया था, क्योंकि हर्षवर्धन चाहता था कि अगर कन्नौज को सेफ एंड सिक्योर रखना है तो बंगाल की इंडिपेंडेंस और बंगाल की ऑटोनॉमी पूरी तरह से उनके कंट्रोल में आनी चाहिए। तो कंटिन्यूअसली लड़ाइयों के कारण और शशांक के ऊपर प्रेशर डालने के कारण जब शशांक की मृत्यु हुई तो आखिर के अंदर 600 तक आते आते वी विल सी या 630 तक आते आते बंगाल के अंदर एक बहुत बड़ी एनार्की की शुरुआत होती है। एनार्की का मतलब ये था कि भाई वहां पे कोई पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं थी। पाल डायनेस्टी का उद्भव ही 700 के बाद हुआ और ऐसा कहते हैं कि ये एनार्की के अंदर बड़ी मछली छोटी मछली को खाती रहती थी और ये सिद्धांत को बेसिकली मत्स्य न्याय के रूप में कहा गया है। पालों के रूप में ऐसा कहते हैं कि पाल डायनेस्टी का उदय मत्स्य न्याय के रूप में हुआ था, क्योंकि बंगाल के आजू बाजू के जो शासक थे, हुक्मरान थे, वो बंगाल के ऊपर डोमिनेशन एस्टेब्लिश कर रहे थे और ये जो डोमिनेशन एस्टेब्लिश हो रहा था उसके कारण बंगाल के जो बड़े बुजुर्ग थे, जो पुराने शासक थे, इन सबों ने एक मीटिंग बुलवाई थी। ये मीटिंग के तहत इन्होंने प्लान किया कि कब तक हम लोग बंगाल को इस तरह से गुलामी के फेज में रखेंगे, क्यों ना हम में से ही कोई व्यक्ति बंगाल का शासक बन जाए और बंगाल को लिबरेट करे, बंगाल को मुक्ति दे, बंगाल को ये जो संघर्ष हो रहा है, यहाँ जो ब्लडशेड हो रहा है, बाहर की ताकतें आके बंगाल के ऊपर शासन कर रही है, वहां से हमको शांति मिले। और ये जो शांति थी, यहां से ही हमें ये देखने को मिलता है कि डेवलपमेंट होने की शुरुआत हुई। ये डेवलपमेंट को कुछ और नहीं बट हम पहचानते हैं in the form of the Pal dynasty. Pal dynasty का मतलब ये होता है प्रोटेक्टर, है ना, कि जो पालन करने वाला है। तो इस तरह से हमें देखने को मिलेगा कि गोपाल करके वी विल फाइंड कि एक शासक हुआ करते थे, इनको बंगाल के राजाओं ने और बंगाल की जो सामान्य जनसभा थी इन्होंने चूज किया कि आप हमारे प्रोटेक्टर बनिए, आप बंगाल को मत्स्य न्याय से बचाइए, बंगाल की जो लॉस्ट ग्लोरी है शशांक के समय की या उसके पहले के समय की, उसको रिवाइव कराइए और हमारी मदद कीजिए कि बंगाल का जो पुराना दौर है वो वापिस आए। तो इस तरह से पाल डायनेस्टी का ओरिजिन आपको यहां से देखने को मिलता है सर, ठीक है ना, समझे। तो Shashank the Gaur ruler have to rule between 590 to 625 is considered to be the most prominent king of ancient Bengal. After the fall of the Gauda kingdom, there was no central authority, which led to the recurring and uh, recurring wars between the petty chieftains.
In this conditions we will find कि a Kshatriya chief came up called as the Gopal, जिसके थ्रू वी विल फाइंड कि इसको चूज किया जाता है। तो अ ग्रुप ऑफ चीफ्स है ना, जो लोकल राजा थे वो सब इकट्ठे हुए और गोपाल को चूज किया। इस बेसिस के रूप में ऐसा कहते हैं कि गोपाल को इलेक्ट किया गया था बंगाल के राजाओं के द्वारा, बंगाल के जो बड़े बुजुर्ग थे उनके द्वारा sir. Okay, so there is a story that Gopal was elected because of his ability to kill a demoness that had killed those were previously elected like him sir, है ना। तो इसके पहले भी कहते थे कि बंगाल के राजाओं का चुनाव हुआ था पर वो राजा टिक नहीं पाते थे क्योंकि एक ऐसी असुरी शक्ति थी जो राजाओं को हिरा देती थी और गोपाल के पास वो शक्ति थी जिसके थ्रू उन्होंने उनको भी हराया था सर। खैर, तो इस बेसिस के रूप में हमें ये देखने को मिलता है कि गोपाल के पास कोई रॉयल एंटीसीडेंट्स नहीं थे, इनके पास कोई ऐसा बड़ा वी कैन से कि किंगडम के एविडेंसेस नहीं थे, पर इनको चूज करके लेके आया गया है, इलेक्शन के द्वारा लेके आया गया है। गोपाल की पॉलिटिकल अथॉरिटी इसी बेसिस के रूप में डेवलप हुई और इन्होंने ही बंगाल को रिवाइव किया। ये बंगाल को उस पीरियड के किंगडम के रूप में पहचाना गया और इसको कहा गया वंग प्रदेश। ये याद रखेगा, कभी बंग प्रदेश भी कहते हैं, कभी वंग प्रदेश भी कहते हैं सर, है ना, समझे। तो वी विल फाइंड कि बंगाल है ना, बंग है सर, ओके। तो बांग्लादेशी या बंगाल हम जिसके रूप में पहचानते हैं या बंग के रूप में पहचानते हैं सर, ठीक है। द्राविड उत्कल बंग हम लोग कहते हैं हमारे नेशनल एंथम के अंदर भी। तो ये बंग भी कहते हैं, वंग भी कहते हैं। वंग इसके लिए क्योंकि व और ब बेसिकली सेम प्रोनाउंस होते हैं in many of the eastern parts of the countries as well. और ये पाल ही थे जिन्होंने वी विल सी कि करीबन नाइन्थ सेंचुरी से लेके ट्वेल्थ सेंचुरी के ट्रांजिशन के मिक्सचर में काफी सारा कंट्रीब्यूशन दिया। संस्कृत, प्राकृत, पाली लैंग्वेज के अंदर इन्होंने डेवलपमेंट किया और खासियत ये थी कि महायानिक फॉर्म ऑफ बुद्धिज्म को इन्होंने रिवाइव करने में बहुत बड़ा योगदान दिया। महायान के साथ साथ पालों का कंट्रीब्यूशन वज्रयान के अंदर भी हमें देखने को मिलेगा। And even Vajrayanic Buddhism was given more uh, basically support by the Palas as well. तो पाल थे, इन्होंने वज्रयान को भी सपोर्ट किया है, इन्होंने महायान को भी सपोर्ट किया है, इनफैक्ट हीनयान को भी सपोर्ट करेंगे। ऐसा नहीं था कि वो खाली और खाली महायानिक थे, इसके लिए बाकी सारे को सपोर्ट नहीं करेंगे, बट मेन उनकी पर्सनल बिलीफ सिस्टम थी वो महायान थी। बट उसके सिवाय हमें ये देखने को मिलता है कि इन्होंने जो यूनिवर्सिटीज बनाई थी, पांच महाविहार बनाए थे, इन सब के अंदर अलग अलग प्रकार के बौद्ध मठों को इन्होंने स्थापित किया था सर। ओके, तो इस तरह से पाल डायनेस्टी के अंदर हमें देखने को मिलता है कि एक डेवलपमेंट हुआ। ये पाल डायनेस्टी के अंदर हमें क्या क्या याद रखना है सर। ओके, तो पाल डायनेस्टी के अंदर हमें पांच छह चीजें याद रखनी है। एक तो राजा की कंडीशंस आपको देखने को मिलती है, किंग्स। अब किंग्स के अंदर मुझे नहीं लग रहा है कि पॉलिटिकल हिस्ट्री से सीधा सीधा सवाल आएगा, पर यूपीएससी है पिछले तीन चार साल से पूछ रही है, तो हमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट राजाओं के नाम याद रखने हैं। इसके साथ साथ पालों का एडमिनिस्ट्रेशन हमें पता होना चाहिए सर, ठीक है। मेन तो पालों के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें याद रखना है कि कैसे उनका कल्चरल सिस्टम चल रहा था सर, है ना। और कल्चरल सिस्टम के अंदर कैसे पांच महाविहारों का निर्माण इनके समय पे किया गया। ये महाविहार ही थे जो पालों को इतना प्रोमिनेंस के ऊपर लेके आए, इनके समय पे आर्किटेक्चर का भी कैसे डेवलपमेंट हुआ, लिटरेचर का भी कैसे डेवलपमेंट हुआ, और ओवरऑल बुद्धिज्म को लेके इन्होंने क्या कार्य किया है, जिसको लेके यूपीएससी ने सवाल भी पूछ दिया है, तो उसके ऊपर भी लास्ट में चर्चा कर देंगे सर। ओके, तो कहानी पॉलिटिकल हिस्ट्री से शुरू होती है। ये पॉलिटिकल हिस्ट्री के अंदर हम लोग जब पालों को देखेंगे तो सबसे प्रोमिनेंट या पहले राजा आपको गोपाल के रूप में मिलेंगे sir. Okay, Gopal is seen as the founder of the Pala dynasty, but Pala dynasty को सबसे पीक के ऊपर कोई लेके गए थे तो वो थे धर्मपाल सर, है ना। अब धर्मपाल का कंट्रीब्यूशन क्या है सर? ओके, तो इनके समय पे पालों की प्रोमिनेंस बहुत बढ़ती है और इतनी बढ़ती है कि ये कन्नौज की जो लड़ाई थी, ये कन्नौज के ऊपर भी अपनी सेना लेके पहुंचेंगे सर। ओके, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये वो पीरियड है बिटवीन 750 टू 1000 जहां कन्नौज को कैप्चर करने के लिए अलग अलग डायनेस्टीज अपने हिसाब से गेम खेल रही थी। राष्ट्रकूट कन्नौज को कभी परमानेंटली नहीं जीत पाएंगे और राष्ट्रकूट ये बैलेंस बनाने का काम करेंगे कि ये will make sure कि ना ही पाल डायनेस्टी कन्नौज को जीत पाए, ना ही गुर्जर प्रतिहार कन्नौज के ऊपर कंसोलिडेट कर पाए, क्योंकि राष्ट्रकूटों को डर ये था कि अगर उत्तर भारत के अंदर कोई शक्ति बहुत ही सक्रिय हो गई और भारी पड़ गई तो भविष्य में वो दक्षिण की तरफ अटैक करेगी। ये होता है ना sir, this happens in all the fields. Okay, जब आप एक एरिया के अंदर बहुत डोमिनेंट हो जाते हो then you try to diversify yourself. वही चीज पालों के साथ भी हो रही थी या गुर्जर प्रतिहारों के साथ भी हो रही थी और राष्ट्रकूटों के साथ भी हो रही थी। उसमें राष्ट्रकूटों को डर यही था कि आइधर पाल या आइधर दी गुर्जर प्रतिहार, इन दोनों में से कोई एक भी डायनेस्टी अगर प्रोमिनेंस के ऊपर नॉर्थ में चली गई तो वो दक्षिण भारत के अंदर आएगी और राष्ट्रकूटों के सामने लड़ाई करेगी। ये चीज राष्ट्रकूट बर्ताव नहीं करते थे। राष्ट्रकूटों का मानना था कि भाई ये दक्षिण भारत वाला विस्तार या दक्षिण का विस्तार तो हमारा है, हम नहीं अलाउ करेंगे इनको सर। खैर, तो ये जो पूरी कंडीशन क्रिएट हुई है इसी का ही परिणाम आपको देखने को मिलता है कि वी विल सी that ये जो पाल डायनेस्टी है, ये पाल डायनेस्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप समझने की कोशिश करिए तो ये चीज आपको मिल जाएगी सर, ठीक है ना, समझे। तो उसमें आपको धर्मपाल देखने को मिलते हैं। धर्मपाल के समय पे पाल डायनेस्टी सबसे पीक के ऊपर चली गई, याद रखेगा। इनके पीरियड में ही बिहार और बंगाल दोनों इन्होंने जीता और इसी पीरियड के रूप में इन्होंने कन्नौज को इनडायरेक्टली अपने कंट्रोल में लिया सर, है ना। तो चक्रयुद्ध करके कन्नौज के शासक हुआ करते थे, चक्रयुद्ध सर, इंद्रयुद्ध, चक्रयुद्ध, इस सब का नाम आपको देखने को मिलेगा। इन सबको इनफैक्ट है ना, ये धर्मपाल ने कहा कि आज के बाद तुम मेरे प्रोटीज बन गए हो। प्रोटीज मतलब है कि तुम मेरे अंडर में आए हो और मैं तुम्हें कन्नौज के ऊपर नॉमिनेट के रूप में बिठाता हूं, तुम मेरी जगह के ऊपर कन्नौज में शासन करो, you rule on behalf of me at Kannauj sir, ठीक है। तो ये जो सिचुएशन क्रिएट हुई है इसी बेसिस के रूप में हम लोग ये कह सकते हैं कि कन्नौज की जो स्टोरी है और कन्नौज की जो कहानी है वहां से ये पाल डायनेस्टी की शुरुआत हुई सर, ठीक है। तो the Pal rulers actually started dominating over Kannauj. The rulers of Punjab, Rajputana, Malwa and Berar also accepted suzerainty. मतलब ये है कि सेंट्रल इंडिया से लेके बाकी सारे विस्तारों के ऊपर भी पाल का डोमिनेशन बढ़ना शुरू हो गया था। ये धर्मपाल की कहानी आपको यहाँ से देखने को मिलेगी। ये धर्मपाल ही थे जो कन्नौज के ऊपर जीतने के बाद अपने आप को परमेश्वर, परम भट्टरक और महाराजा धीराज का टाइटल भी देंगे। ये कहेंगे कि देखो मैं कितना शक्तिशाली हूँ, मैं परम ईश्वर के रूप में हूँ सर, है ना। तो इस तरह के टाइटल देने के कारण हमें ये देखने को मिलता है कि ये अपने आप को एक गॉड लाइक इमेज दर्शाने की भी कोशिश करते हैं और डिवाइन ओरिजिन का भी कंसेप्ट यहाँ पे लागू करेंगे सर, ठीक है। तो ज्यादातर रूप में जब हम लोग किंगशिप को देखते हैं तो हमें ये देखने को मिलता है कि किंग्स के अंदर डिवाइन ओरिजिन का कंसेप्ट बहुत था पाल डायनेस्टी के अंदर। ये याद रखेगा क्योंकि ये पीटी के अंदर आ सकता है कि क्या डिवाइन ओरिजिन का कंसेप्ट था कि नहीं था। तो डेफिनेटली हम लोग कहेंगे कि the Palas followed the concept of divine origin, जिसके through they are trying to establish themselves as well sir. खैर बात आगे चलती है कि अब आगे की कहानी किस तरह से होगी और पाल डायनेस्टी कैसे अपने आप को बेसिकली रिफ्लेक्ट करती है। अब धर्मपाल खुद बुद्धिज्म मानते थे sir, he used to follow the Buddhism, और नालंदा ऑलरेडी बन चुकी थी, तो धर्मपाल को ऐसा मन में आया कि नालंदा के अलावा और कोई संस्था बनाते हैं। और इस तरह से हमें यह देखने को मिलता है कि इन्होंने विक्रमशिला की स्थापना की। विक्रमशिला जो आज के बिहार के अंदर आपको यहां से देखने को मिलेगी, ये विक्रमशिला की स्थापना धर्मपाल के समय पे होती है। इनफैक्ट पाल डायनेस्टी के समय पे मैंने आपको बताया कि पांच महाविहार का निर्माण होगा। महाविहार का मतलब है कि बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज का फाउंडेशन रखा जाएगा जहां बुद्धिज्म सेंट्रिक डेवलपमेंट होगा। ये पांच महाविहार के अंदर नालंदा तो ऑलरेडी एग्जिस्ट करती थी, पर नालंदा के अलावा हमें ये देखने को मिलता है कि विक्रमशिला का स्थापना इनके समय पे ही होता है। विक्रमशिला के साथ साथ अगर आप समझने की कोशिश करिए तो हमें देखने को मिलता है कि सोमपुरी करके एक जगह है, उसका भी इनफैक्ट फाउंडेशन इन्हीं के समय पे हुआ था। वी विल ऑल्सो फाइंड कि जगदल्ला करके आपको एक जगह देखने को मिलेगी, यहाँ पे भी इनफैक्ट पालो ने बताया। और आखिर में उदांतपुरी करके एक जगह है, वहां से भी इनफैक्ट पाल डायनेस्टी के द्वारा एक यूनिवर्सिटी और विहार की स्थापना की गई थी। खास करके धर्मपाल का कंट्रीब्यूशन ये है कि विक्रमशिला और सोमपुरी, विक्रमशिला और सोमपुरी ये दोनों की दोनों मोनेस्ट्रीज इनके द्वारा बनाई गई है। अब आपको पीटी के अंदर सवाल आ सकता है कि भाई इनमें से कौन सी कौन सी संस्थाएं पालों के साथ जुड़ी हुई है या धर्मपाल का कंट्रीब्यूशन क्या है। मुख्य परीक्षा में तो ऑलरेडी आपको सवाल आ चुका है कि Pala period is the most significant phase in the history of Buddhism in India, क्योंकि बुद्धिज्म इस पीरियड के अंदर रिवाइव कराने वाले कोई और नहीं पाल डायनेस्टी थी। तो पालों के द्वारा ही ये सब कुछ किया जा रहा था क्योंकि ये प्रोटेक्टर के रूप में भी थे सर, है ना। तो इस बेसिस के रूप में इन्होंने विक्रमशिला की स्थापना की जहां बुद्धिस्ट लर्निंग और बुद्धिस्ट कल्चर का डेवलपमेंट हुआ। दूसरी आपको सोमपुरी देखने को मिलेगा या सोमपुरा देखने को मिलता है, ये आज के पहाड़पुर के अंदर थे। By the way Paharpur was the capital of the Pal dynasty as well sir, okay ना, समझे। ये भी सवाल आपको पूछ सकता है कि भाई पालों का मुख्य मथक क्या था जहां से पालों ने शासन करने की शुरुआत की थी, तो वी विल फाइंड कि उसको पहाड़पुर कहते थे। वहां पे ही सोमपुरी करके एक जगह है, वहां पे इन्होंने मोनेस्ट्री की स्थापना की थी, एक मठ बनाया था, वहां से भी यूनिवर्सिटी आपको बनने की शुरुआत हो जाएगी। तो इस तरह से हमें ये देखने को मिलता है कि इस पीरियड के समय पे धर्मपाल ने विक्रमशिला और सोमपुरी का स्थापना किया। धर्मपाल के समय पे यह भी कहा जाता है कि इन्होंने उदांतपुरी करके एक जगह थी, उसकी भी इनफैक्ट फाउंडेशन रखी। मैंने आपको बताया कि नालंदा को छोड़ के पाल डायनेस्टी के कार्यकाल में चार यूनिवर्सिटीज की स्थापना हुई। चार में से तीन ऑलमोस्ट धर्मपाल और गोपाल के ट्रांजिशन के अंदर आपको देखने को मिलेगी सर, ठीक है। So you can see that how the Pal dynasty is contributing, how the Pal dynasty is contributing uh, to the development of architecture and they are also contributing to the education as well. क्योंकि बुद्धिज्म को एक स्ट्रक्चराइज करने के पीछे एक बहुत बड़ा टास्क था और यहाँ स्कॉलर्स को बुला के स्कॉलर्स को बुला के उसके अंदर कोडिफिकेशन करवाना, कोडिफिकेशन करवा के एक, एक बेसिकली सिस्टमेटिक वे के थ्रू बुद्धिज्म का इंटरप्रिटेशन करवाना, ये पालों का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन आपको मिलेगा सर, ठीक है। तो धर्मपाल ने उदानपुरी की भी स्थापना की, इन्होंने सोमपुरी की भी स्थापना की, इनके समय पे विक्रमशिला की भी स्थापना होती है। वी विल फाइंड कि इन्हीं के पीरियड के अंदर हरिभद्र करके एक बुद्धिस्ट स्कॉलर भी रहा करते थे। अब आपको ये नाम पूछा जा सकता है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के अंदर और आपको पूछा जाएगा कि इनमें से कौन कौन व्यक्ति और which of the following personalities were related to Buddhism और which of the following personalities are actual part of the Buddhist traditions और which of the following personalities were Buddhist scholars and Buddhist authors, है ना, समझे। तो in different different format, in different different interpretations the questions can be asked to you. आपको अलग अलग फॉर्मेट में अलग अलग इंटरप्रिटेशन में सवाल पूछे जा सकते हैं। आपको क्लैरिटी होनी चाहिए कि किस किस तरह से वी विल सी कि डेवलपमेंट होना शुरू हुआ। Dharmpal is known as the biggest patronage giver to the Buddhist traditions in Bengal, क्योंकि इनके समय पे करीबन दो से तीन प्रकार की अलग अलग प्रकार की यूनिवर्सिटीज का निर्माण हुआ और ये जो यूनिवर्सिटीज का निर्माण हुआ that played a very important role in the overall development of the education in Bengal. In fact universities का मतलब ये थोड़ी था कि वहां पे खाली इनफैक्ट आप देखोगे टीचर स्टूडेंट्स ही थे, वहां रिसर्च होता था, वहां कंपाइलेशन होता था, उसके कारण एक कोडिफिकेशन होता है, लिटरेचर का डेवलपमेंट होता है, मैन्यूस्क्रिप्ट्स का डेवलपमेंट होता है, और इन सब के कारण हम लोग ये कह सकते हैं कि जो ट्रेडिशंस डेवलप हुए उसके अंदर बहुत सारी चीजें नॉलेज को सेफगार्ड किया गया, वो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन पास ऑन हुआ वो नॉलेज, और जब एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन नॉलेज पास ऑन हुआ तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म तक जो बुद्धिस्ट विचार थे और जो बुद्धिस्ट आइडियल्स थे उसको कैरी फॉरवर्ड करने के लिए एक लेगेसी मिलती है। तो हम जब जब पालों को देखेंगे, whenever we'll try to see the Palas, तो हमें ये देखने को मिलता है कि the Palas had contributed in a very great way as well sir, ठीक है ना। तो इस बेसिस के रूप में हमें ये देखने को मिलता है कि पाल डायनेस्टी जो है, ये पाल डायनेस्टी की पॉलिटिकल हिस्ट्री में धर्मपाल का बहुत इंपॉर्टेंस है। अब देखिए कि धर्मपाल ने तो over period of time we will see कि तीन चार जगह के ऊपर डोमिनेशन एस्टेब्लिश किया और नॉर्थ इंडिया में अपना दबदबा फैलाया। धर्मपाल के बाद we will find कि उन्हीं के ही संतान आते हैं देवपाल सर, ओके। अब Devpal was also Pal ruler by the way sir, okay. Devpal का कंट्रीब्यूशन है कि इन्होंने ईस्टर्न पार्ट के अंदर पाल डायनेस्टी को डोमिनेट करवाया, और आज का जो आसाम वाला रीजन है वहां पे भी पाल डायनेस्टी का अपना इनफैक्ट है ना एस्टेब्लिशमेंट किया। तो ये याद रखिएगा कि कामरूप कहते थे आसाम को सर, है ना। कामाख्या देवी का मंदिर भी वहां पे आया हुआ है शक्तिपीठ में से एक sir, okay. So Assam was called as Kamrup in ancient India, है ना, समझे। आपको पूछा जा सकता है कि कामरूप कहाँ पे आया है, कामरूप किंगडम कहाँ पे है सर, ठीक है, या उसके रिलेटेड आपको और भी चीजें आ सकती है, बंगाल बिहार रिलेशंस या बंगाल आसाम रिलेशंस के ऊपर से, तो हमें क्लैरिटी हो जानी चाहिए। So the place called as Kamrup was actually won over by Devpal and he was able to dominate in eastern India as well. अब आप समझने की कोशिश करिए कि जिस तरह से इनका डोमिनेशन बढ़ रहा था और ये नॉर्थ इंडिया में जीत रहे थे, ये लोग आसाम की तरफ भी जा रहे थे, तो बाकी सारी डायनेस्टीज के अंदर विचार आएगा कि नहीं आएगा? तो राष्ट्रकूट क्या कहेंगे, बोले पाल डायनेस्टी बहुत स्ट्रांग हो गई। गुर्जर प्रतिहार क्या कहेंगे, बोले पाल डायनेस्टी बड़ी स्ट्रांग हो गई। बोले ये दोनों स्ट्रांग हो गए तो हमें कुछ करना पड़ेगा sir, okay. So they will try to fight it out against the Pal dynasty sir, okay. क्योंकि ये तीनों में से एक चीज आपको कॉमन देखने को मिलेगी कि कोई भी एक डायनेस्टी कहीं परमानेंटली सेटल नहीं होने देती है। अगर एक डायनेस्टी स्ट्रांग हो रही है तो दो इकट्ठे होकर उसको गिरा देंगे। जैसे गुर्जर प्रतिहार स्ट्रांग हुए तो राष्ट्रकूट और पाल इकट्ठे हुए और गुर्जर प्रतिहार के ऊपर आक्रमण किया। एक बार पाल डायनेस्टी बहुत स्ट्रांग होगी तो राष्ट्रकूट नीचे से आके आक्रमण करके गए। एक दफा हमें ये देखने को मिलता है कि राष्ट्रकूट थोड़े सेंट्रल इंडिया में डोमिनेट कर रहे थे तो गुर्जर प्रतिहारों ने आके उनके साथ लड़ाई करवा दी। तो इस तरह से हमें देखने को मिलता है कि एक से अधिक डायनेस्टीज एक दूसरे को गिराने की कोशिश कर रही है sir, okay. And this is how you will find कि देवपाल जिस तरह से स्ट्रांग हो रहे थे, ये देवपाल ने राष्ट्रकूटों के साथ भी लड़ाई की। राष्ट्रकूट में उस पीरियड में एक राजा आए थे जिसका नाम था अमोघवर्ष। अमोघवर्ष को हम लोग कहते हैं अशोका ऑफ द साउथ, है ना, कि दक्षिण भारत के अशोक के रूप में थे। उनके साथ भी ये संघर्ष करने की कोशिश करेंगे। ये देवपाल ही थे जिनके समय पे और बुद्धिज्म का ग्रोथ होता है। अब कैसे हुआ सर, ठीक है।
तो देवपाल के कार्यकाल के समय पे खास करके ये जो शैलेंद्र एम्पायर, यहाँ श्री विजया करके बेसिकली जो रूलर्स हुआ करते थे, इनको भारत के अंदर आने की जरूरत हो गई थी और ये लोग आते थे for the learning of Buddhist traditions in India sir. Okay, अब ये क्यों आते थे इतने सारे बुद्धिस्ट लोग? तो मैंने पिछले क्लासेस के अंदर भी बताया था कि ह्यूएन सांग भी भारत में आया, फाहियान भी भारत में आया। ये जितने भी लोग भारत के अंदर आ रहे हैं, they are all mentioning about India, they are they are highlighting what they had observed in India और इंडिया के प्रोज एंड कॉन्स के बारे में लिख रहे हैं। तो साउथ ईस्ट एशिया तब तक बेसिकली इंडियनाइज हो चुका था, वहां पे हिंदू ट्रेडिशंस भी थे, बुद्धिस्ट ट्रेडिशन भी थे जो बहुत पॉपुलर हो रहे थे। तो यहाँ जो शैलेंद्र डायनेस्टी है, श्री विजय एम्पायर के जो शासक थे, इनके रिलेशंस पालों के साथ एस्टेब्लिश हो गए। और वहां पे एक राजा थे बालपुत्र देव, उनका ये मानना था कि हमारे जो लोग नालंदा की तरफ या बौद्ध मठों की तरफ आते हैं, वहां पे उनको कुछ रहने खाने पीने के लिए आ, कोई ऐसी रियायत नहीं है, इनके पास कोई ऐसी इंस्टीट्यूशन नहीं है। तो इन्होंने पाल राजाओं को एक गुत्थी, मतलब एक एक प्रकार की अर्जी भेजी थी। अर्जी के अंदर इन्होंने बताया था कि देखो हम आपसे एक दरखास्त मांगते हैं, दरखास्त में यही है कि आप हमारे द्वारा जो लोग आ रहे हैं दक्षिण पश्चिम एशिया से, साउथ ईस्ट एशिया से, उनके लिए कुछ आप करवा के दे दो सर, ठीक है। तो दक्षिण पूर्वी एशिया से, तो साउथ ईस्ट एशिया से जो बेसिकली लोग आए उनके लिए ये देवपाल ही थे जिन्होंने इनफैक्ट यूनिवर्सिटी के आजू बाजू में मठों की स्थापना की, विहारों की स्थापना की, जहां पे ये स्कॉलर्स लोग रह पाए। और ये विहारों का खर्चा कहाँ से होगा सर? ओके, क्योंकि वहाँ एक बोर्डिंग स्कूल बनानी है, वहाँ एक रेसिडेंशियल कैंपस बनाना है, तो उसकी मेंटेनेंस के लिए देवपाल ने आजू बाजू के पांच गांवों की जो रेवेन्यू है वो इनको दे दी कि एक काम करना, वहां से जो पैसा आएगा उससे तुम अपनी हॉस्टल का, अपनी बोर्डिंग स्कूल का, बाकी जो खर्चा पानी है वो चला दीजिएगा सर, ठीक है। तो इस तरह से हमें ये देखने को मिलता है कि देवपाल ने भी बुद्धिज्म का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन किया। ये कंट्रीब्यूशन के रूप में इन्होंने पांच विलेजेस की जो रेवेन्यू है सर, ठीक है ना, वो शैलेंद्र डायनेस्टी जो सुमात्रा से रूल कर रही थी उनको दे दिया और कहा कि भाई उसकी रेवेन्यू जो भी आएगी वहां तुम नालंदा के अंदर जो मठ बनाना चाहते हो अपने लोगों के लिए, उसकी रेवेन्यू तुम वहां से मैनेज कर दीजिएगा सर। ओके, तो आप देखिए कि राजा ने किस तरह से पैट्रोनेज दिया। पांच गांवों की पूरी की पूरी रेवेन्यू नालंदा के अंदर जो शैलेंद्र डायनेस्टी के राजा हुआ करते थे उन्हें अपने स्कॉलर्स भेजने थे और उनके लिए रेसिडेंशियल और बोर्डिंग स्कूल बनाने के लिए अब जो रेवेन्यू का प्रॉब्लम था उन्होंने सॉल्व कराया। तो इस तरह से हमें देखने को मिलता है कि नालंदा का अपना खुद का इंपॉर्टेंस है। Nalanda continue to flourish in the Pala period as well. तो हम लोग ये कह सकते हैं कि पाल डायनेस्टी का बुद्धिज्म को लेके बहुत ही बड़ा बहुत ही बड़ा ट्रैक आपको देखने को मिलता रहता है सर। खैर, over a period of time हमें ये देखने को मिला कि देवपाल के बाद जो पाल डायनेस्टी है वो डिक्लाइन में जाने की शुरुआत हुई, और ये डिक्लाइन में जाने की शुरुआत अल्टीमेटली इसके कारण हुई क्योंकि देवकाल के बाद कोई ऐसा मजबूत राजा पाल डायनेस्टी के अंदर हमें नहीं देखने को मिलता है सर, ठीक है। And after Devpal, when the other kings entered into the Pal dynasty, they were not that much strong, and because they were not that much strong, we will find कि the weak rulers and the weak successors realized this part कि they won't be able to survive. इनके सर्वाइवल का एक बहुत बड़ा जेन्युइन प्रॉब्लम निकल के आया और ग्रेजुअली ये 1000 से लेके 1100 तक आते आते डिक्लाइन में चले जाते हैं। तो पाल डायनेस्टी के साथ ये हुआ कि तीन राजा ऐसे थे जिन्होंने अपनी पीक को दर्शाया। उसके बाद वाले जो राजा थे वो बेसिकली कमजोर राजा निकल के आए और ये लोग बेसिकली सर्वाइव नहीं कर पाते against the forces that were invading on them. इनके ऊपर जो आक्रमण हो रहा था, इनके ऊपर जो राष्ट्रकूटों का प्रभाव हो रहा था, इनफैक्ट एक पीरियड तो ऐसा भी देखने को मिलता है कि चोला डायनेस्टी के राजा दक्षिण भारत से पालों के ऊपर आक्रमण करेंगे। राजेंद्र का नाम सुना होगा आपने। चोल डायनेस्टी उस पीरियड के अंदर निकल के आ रही थी, इंपीरियल चोलास। ये जो इंपीरियल चोलास के अंदर राजेंद्र करके जो राजा थे, ये राजेंद्र ने पालों के ऊपर आक्रमण कर दिया सर, ओके। तो ये भी कहानी आपको देखने को मिलती है कि पाल डायनेस्टी में पहले तीन राजा जो मुख्य राजा थे उनका अपना खुद का कंट्रीब्यूशन था। They were able to safeguard the Pal and they were able to take the Pal to the peak, but not all kings will be like this. ये तो सब डायनेस्टी में होता है सर, ओके। ये क्रिकेट टीम के जैसा है, तीन चार प्लेयर आउट होते हैं तो ऑटोमेटिकली हमें देखने को मिलेगा कि बाकी सारी जितनी भी इनफैक्ट टीम है वो जल्दी जल्दी ऑल आउट हो जाएगी। पाल डायनेस्टी के अंदर भी हमें यही चीज देखने को मिल रही है सर, ठीक है ना, समझे। So what do we see over here कि under the Pal dynasty we will find कि देवपाल के बाद ग्रेजुअली हमें ये देखने को मिलता है कि दूसरे राजा आए, जैसे एक थे विक्रमपाल। विक्रमपाल खुद ही संत बन जाते हैं और वो असेटिक लाइफ जीने की शुरुआत करते हैं। उसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि नारायण पाल पावर के ऊपर आए, पर नारायण पाल एक ऐसे प्रकार के व्यक्ति थे जो बहुत ही शांति चाहते थे। इस पीरियड के समय पे राष्ट्रकूट और प्रतिहारों ने सबसे ज्यादा फायदा उठाया और पालों के ऊपर आक्रमण करने की शुरुआत की, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ये दोनों डायनेस्टीज राह ही देख रही थी कि पाल डायनेस्टी को कैसे तोड़ दिया जाए, और वही चीज इन्होंने किया है। गुर्जर प्रतिहारों ने, राष्ट्रकूटों ने, they have made sure कि how the Pala should be subsided down as well sir, ठीक है। तो all this conditions came together, ये सब परिस्थिति आपको देखने को मिलेगी कंटेम्प्रेरी पीरियड के अंदर, और इन्हीं सब कंडीशंस के परिणाम स्वरूप हम लोग ये कह सकते हैं कि जो पालास की ओल्ड ग्लोरी थी वो वापस नहीं आई। पाल डायनेस्टी उसके बाद ग्रेजुअली डिक्लाइन में चली जाती है, और यही ग्रेजुअल डिक्लाइन के कारण हमें देखने को मिलता है कि प्रतिहार का ग्रोथ हुआ। गुर्जर प्रतिहार में मिहिर भोज करके एक राजा थे जो उस पीरियड के अंदर डोमिनेशन के अंदर आते हैं। हमें यह भी देखने को मिलता है कि राष्ट्रकूट जो दक्षिण की डायनेस्टी थी वो भी इस पीरियड के अंदर डोमिनेट करती है।
बचा खुचा पालों का जो वर्ग था वो चोलास ने डिफीट किया, जहां एक पीरियड के अंदर राजेंद्र करके एक राजा आपको देखने को मिलेंगे जो राजा राजा के संतान थे। इन्होंने पाल डायनेस्टी की गाड़ी पलटा दी और बची कुची साख पालों की खत्म कर दी गई। तो इस तरह से वी विल फाइंड कि पाल डायनेस्टी में छोटे छोटे राजा फिर रूल करते रहे, बट ये लोग उतने प्रोमिनेंस के बेसिस के ऊपर रूल नहीं कर पाएंगे। इनफैक्ट ये पालास को हटा के करीबन इलेवेंथ सेंचुरी के ट्रांजिशन के बाद सेना डायनेस्टी बंगाल के अंदर आती है। ये सेना डायनेस्टी 1194 तक रूल करेगी। 1194 के अंदर बख्तियार खिलजी जब यहाँ पे पहुंचा तो इसने बंगाल की सेना डायनेस्टी को भी पलटा दिया और बंगाल में तुर्किश सल्तनत की या दिल्ली सल्तनत की एक ब्रांच की शुरुआत की। तो इस तरह से हम लोग ये कह सकते हैं कि जो पालो का पीरियड था उसका क्या सिग्निफिकेंस था, हमें क्या-क्या चीजें इसके अंदर से सीखने को मिल रही है सर, ठीक है ना, समझे। तो होता क्या है कि पालो के अंदर बेसिकली बहुत बड़ा डिक्लाइन पीरियड आया। एक राजा निकल के आए थे जिन्होंने पालो को रिवाइव किया जिसका नाम था महिपाल। महिपाल इस पीरियड में फिर से रिवाइव कर रहे थे, पर राजेंद्र चोला करके दक्षिण भारत के जो इंपीरियल राजा थे इन्होंने महिपाल के ऊपर आक्रमण किया। And over a period of time we will come to know कि यहाँ जिस तरह से इनफैक्ट है ना पालो की जो डोमिनेशन थी वो धीरे धीरे डिक्लाइन में जाती है। आखिर के अंदर हमें ये देखने को मिलता है कि रामपाल करके एक राजा आए। रामपाल ने बेसिकली पाल डायनेस्टी को फिर से रिवाइव करने की कोशिश की, बट करीबन 50 इयर्स के बाद आपको देखने को मिलता है कि पाल डायनेस्टी बहुत ही लोकल एरिया के अंदर कन्फाइंड रह जाती है। विजय सेन जो सेना डायनेस्टी से बिलोंग कर रहे थे, इन्होंने ही इनफैक्ट है ना इलेवन थर्टीज के बाद अल्टीमेटली अपने आप को एस्टेब्लिश किया और अपनी एक नई डायनेस्टी की स्थापना की जिसे हम लोग कहते हैं सेना डायनेस्टी। तो मोटे मोटे तौर के ऊपर हमें देखने को मिलता है कि पालो के अंदर ये कहानी आपको मिलेगी और पाल के बाद सेना डायनेस्टी आती है। हम ये कह सकते हैं कि कमजोर राजाओं के कारण बेसिकली पाल डायनेस्टी अपने आप को नहीं चला पाएगी। इसमें महिपाल करके एक राजा थे जिनके समय पे हम लोग ये कह सकते हैं कि पाल डायनेस्टी का रिवाइवल हुआ था, बट बिकॉज महिपाल फेस नहीं कर पाते हैं चोलों के आक्रमण को, क्योंकि चोल डायनेस्टी दक्षिण भारत से उभरते आती हुई बंगाल की तरफ और वो कन्नौज की तरफ जा रही थी। इनफैक्ट ये जो चोला डायनेस्टी के राजा थे राजेंद्र, ये राजेंद्र तो अपने आप को गंगाई कोंडा का टाइटल देते हैं। ये कहते हैं कि मैंने गंगाई वाला विस्तार, मतलब आज के गंगा वाला विस्तार जीता हुआ है और वहां पे मेरा दबदबा एस्टेब्लिश किया है। I have won over the regions of Ganga and I have established my domination over the regions of Ganga. तो इस तरह से पाल डायनेस्टी की कहानी हमें यहां से देखने को मिलेगी। पालों के अंदर हमें काफी सारी चीजें सीखने को मिलती है। अब देखिए कि पालों का कल्चर पार्ट हमारे लिए बहुत जरूरी है। पॉलिटिकल हिस्ट्री में तो ये तीन चार नाम याद रखेगा, गोपाल, धर्मपाल, देवपाल और महिपाल, ये चार ही मेन है। विक्रमपाल ने तो वी विल सी कि ज्यादा वो शासन नहीं कर पाए थे। और रामपाल करके एक राजा थे जिनका सबसे आखिर का डायनेस्टी का टाइम रहा और उसके बाद फिर डिक्लाइन आ गया सर। खैर, अब सवाल ये है कि पालों को क्यों हम लोग याद करते हैं, what is the reason and why the Pal dynasty is seen as the last torch bearer और one of the most important period in the Buddhist history of India sir. Okay, क्योंकि पालों की पीरियड की खासियत आपको ये देखने को मिलती है कि ये सबके सब बुद्धिस्ट राजा हुआ करते थे सर, ठीक है ना, समझे। And this is one of the reasons we will find कि बुद्धिज्म का ग्रोथ इस पीरियड के अंदर बहुत देखने को मिलता है। आप समझने की कोशिश करिए कि ये वो पीरियड है, करीबन 1000 के आसपास का पीरियड आपको देखने को मिलेगा, और ये वो पीरियड के अंदर वी विल सी कि बुद्धिज्म भारत के अंदर पूरी तरह से अब ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। बुद्धिज्म बाकी सारे एरिया में आपको नहीं मिलता है। जैसे राष्ट्रकूट थे तो राष्ट्रकूटों ने बुद्धिज्म को पैट्रोनेट दिया पर बुद्धिज्म उतना ग्रो नहीं किया। गुर्जर प्रतिहार थे तो गुर्जर प्रतिहार वैष्णवाइट हुआ करते थे। इसके पहले गुप्तास को देखोगे तो गुप्ता भी इनफैक्ट हमें देखने को मिलता है कि वो भी एक डायनेस्टी थी जो वैष्णविज्म की तरफ थी। नीचे चालुक्यस और पल्लवोस को देखोगे वो भी वैष्णवाइट और शैवाइज्म की तरफ चले गए थे। तो बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस को और बुद्धिस्ट इंस्टीट्यूशंस को, बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर को, जो बुद्धिस्ट टीचिंग थे उसको बचाने का, उसको पैट्रोनेज और उसको एक platform देने का कार्यक्रम किसी ने किया है तो वो पालो ने किया है सर, ठीक है। So it is the Pal only sir, है ना। ये पाल डायनेस्टी है जिसने वी विल फाइंड की पैट्रोनेज दी थी महायानिक बुद्धिज्म को। इनफैक्ट महायान के साथ साथ मैंने आपको बताया कि उन्होंने हीनयान को भी पैट्रोनेज दिया है, इन्होंने वज्रयान को भी पैट्रोनेज दिया है सर, ठीक है ना। इनफैक्ट वज्रयान जो बुद्धिस्ट ट्रेडिशन है, जो तांत्रिक बुद्धिज्म के रूप में पहचानते हैं, जिसकी इंपैक्ट हिंदुइज्म और तंत्रवाद से काफी जुड़ी हुई थी, वो बंगाल में इसी पीरियड के अंदर निकल के आया। ये पाल पीरियड ही था जब बंगाल के अंदर तांत्रिक बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस का भी ग्रोथ होने की शुरुआत हो गई सर। ओके, तो we will see all this cases. यहाँ पे आपको हरिभद्र देखने को मिलेंगे जो उस पीरियड के अंदर बुद्धिस्ट ऑथर के रूप में मिलते हैं, और Bengal remained one of the few places where the Buddhist monasteries continue to exist. मैंने बताया कि पांच जगहों के ऊपर बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज आपको मिलती है। कहां कहां देखने को मिलती है, तो ये पांचों जगहों को याद रखिएगा कि नालंदा, विक्रमशिला, सोमपुरी, जगदला, उदांतपुरी। Nalanda, Vikramshila, Sompuri, Jagaddala and Odantapuri, this are the five places जिसे पांच महाविहार के रूप में पहचानते हैं। ये पांचों के पांचों महाविहार पाल समय के दौरान ही उभर के आए। उसमें नालंदा तो चलो गुप्ता और हर्षा पीरियड से एग्जिस्ट कर रहा था, बट वी विल सी कि गुप्ता और हर्षा पीरियड से एग्जिस्ट करने के बावजूद भी नालंदा को अपने पीक के ऊपर कोई लेके गया था तो पाल डायनेस्टी थी सर, क्योंकि इन्होंने ये जो पांच महाविहार बनाए थे उसकी एक सर्किट डेवलप की थी। सर्किट का मतलब ये था कि यहाँ पे पांचों को एक सिस्टमेटिक वे के अंदर इंटीग्रेट करके एजुकेशन दिया जा रहा था। कहीं पे महायान सिखाया जा रहा था, कहीं पे वेद भी सिखाए गए। जैसे नालंदा जो था, नालंदा के अंदर हमको वैदिक एजुकेशन के भी एविडेंसेस मिल जाते हैं, ग्रामर के, लॉजिक के एविडेंसेस भी मिल जाते हैं। कहीं पे वज्रयान के स्पेसिफिक स्टडीज होती थी। तो इस तरह से हमें देखने को मिलता है कि हीनयान, वज्रयान, महायान और भी छोटे बड़े बोधि संप्रदायों के जो टीचिंग्स थे वो सबके सब हम लोग ये कह सकते हैं कि पाल डायनेस्टी के समय से ही निकल के आया सर, ठीक है। So it is the Pala period only, याद रखना कि ये पाल डायनेस्टी का ही पीरियड है जहां हम लोग ये कह सकते हैं कि एजुकेशन सेंट्रिक नॉलेज भी हमें देखने को मिलता है और इन्होंने पूरा सर्किट में किया था, because they had done it in the form of circuit, इन्होंने सर्किट के हिसाब से इसको किया था। तो हम ये कह सकते हैं कि इसके अंदर आ, की जो ट्रेडिशंस थी, ये ट्रेडिशंस के अंदर प्रिसाइसली वी विल सी कि इसमें अलग अलग फेजेस के थ्रू लोगों को पढ़ाया गया है और सभी नॉलेज का कोडिफिकेशन एक साथ आपको मिलेगा सर, ठीक है। तो पालों के समय पे हमें ये देखने को मिलता है कि बुद्धिज्म का बहुत ही इंपॉर्टेंस था, but over a period of time हमें ये भी देखने को मिला कि काफी सारे विदेशी आक्रमण इनको झेलने पड़े और ग्रेजुअली कुछ लोग फिर इस्लाम की तरफ भी गए, क्योंकि after the Pala dynasty when the Senas were ruling at that time the Turkish invasion of Bengal took place और उसके बाद इसका डिक्लाइन होगा सर, ठीक है। अब हमारे लिए क्या क्या चीजें याद रखना है पाल पीरियड के अंदर, तो पालों की बहुत सारी कॉन्ट्रीब्यूशन है। ये कंट्रीब्यूशन में एक तो पांच महाविहार आपको पता होना चाहिए सर, ठीक है ना। So you should know the five Mahavihara. जैसे गोपाल ने उदांतपुरी की स्थापना की थी, फिर उसको over a period of time मैंने आपको बताया कि धर्मपाल उसको और आगे लेके चलते हैं। महिपाल ने नालंदा, सारनाथ और बोध गया के अंदर काफी सारे मॉन्यूमेंट्स बनाए थे। महिपाल सबसे आखिर में राजाओं में से थे जिन्होंने राजेंद्र, जो चोला डायनेस्टी के राजा थे, उनके साथ संघर्ष किया था। धर्मपाल ने विक्रमशिला और सोमपुरी करके संस्था बनाई और आखिर में जगदल्ला बनता है सर, है ना। जगदल्ला अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो सबसे लास्ट के अंदर बन के आया था, ऐसा आपको देखने को मिलेगा सर, ठीक है ना, गेटिंग माय पॉइंट, ओके। तो वी विल फाइंड कि ये सोमपुरा है, सोमपुरा या सोमपुरी कहते हैं, ये महाविहार है। आज बेसिकली बांग्लादेश में चला गया है क्योंकि पार्टीशन के बाद काफी सारे हिस्टोरिकल और कल्चरल प्लेसेस भारत के बाहर चली गई और पाकिस्तान या बांग्लादेश के अंदर आपको मिल जाती है सर, ठीक है ना, समझे। तो कहानी आपको ये देखने को मिलेगी कि we will come to know कि यहाँ जो डेवलपमेंट हुआ, ये डेवलपमेंट के अंदर हम लोग ये कह सकते हैं कि किस तरह से वी विल सी कि पाल डायनेस्टी जो थी, ये पाल डायनेस्टी के अंदर इनफैक्ट है ना बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस को इनफैक्ट है ना पेट्रोनेट दिया गया है और काफी ग्रोथ भी होता है। दूसरा, पाल के अंदर आपको स्कल्पचर डेवलपमेंट मिलेगा मूर्तियों का सर। ओके, ये मूर्ति के अंदर बुद्धिस्ट जितने भी इनफैक्ट है ना आप देखोगे तो जितने भी बोधिसत्व थे, ये बोधिसत्व की मूर्ति आपको बहुत देखने को मिलती है सर। ओके, अब खासियत यह है कि ये मूर्तियों का जो इन्फ्लुएंस था वो गुप्ता ट्रेडिशन से था। गुप्ता पीरियड के अंदर जो आर्ट फॉर्म निकल के आया उसे हम लोग कहते हैं सारनाथ स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर। कौन सा कहते हैं? Sarnath school of architecture. And hence the Pal period can also be seen the image building activities, जहां पे आपको ब्रॉन्ज के बहुत सारे स्कल्पचर देखने को मिलते हैं। ये जो ब्रॉन्ज इमेजेस आपको बोधिसत्व की मिलेगी वो मेनली अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो सारनाथ स्थापत्य शैली से आपको मिल जाती है सर। ठीक है, तो इसमें दो आर्टिस्ट का नाम दिया गया है, एक का नाम है विठ्ठपाल और विठ्ठपाल के फादर हुआ करते थे धीमान। ये दोनों के दोनों स्कल्प्टर हुआ करते थे, मतलब कारीगर हुआ करते थे, जिन्होंने बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस और बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर के थ्रू ये जो पाल डायनेस्टी है, ये पाल डायनेस्टी में कंट्रीब्यूट किया था। बाकी ये मैच द फॉलोइंग के अंदर आ सकता है, गोपाल ने कौन सी डायनेस्टी या कौन सी फाउंड मोनेस्ट्री को फाउंड किया, उदानपुरी, जिसको धर्मपाल ने और आगे लेके गए। धर्मपाल ने खुद विक्रमशिला और सोमपुरा बनाया। लास्ट में जगदल्ला की स्थापना की गई, वो मोस्ट प्रोबेबली महिपाल के समय पे ऐसा कहते हैं या रामपाल के समय पे हमें यहाँ से मिलेगा। विक्रमशिला बिहार के अंदर है, नालंदा बिहार के अंदर है, सोमपुरी बांग्लादेश के अंदर चली गई है सर। ठीक है ना, समझे। तो इस तरह से भी लोकेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें कहानी आगे समझनी चाहिए कि इनका क्या इंपॉर्टेंस है। अब पाल डायनेस्टी के अंदर सबसे लास्ट पार्ट आता है कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से, और कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से समझते हैं कि लिटरेचर का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है। अब देखिए कि इन्होंने आर्किटेक्चर में तो काफी सारे बिल्डिंग्स बनाए, बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स बनाए और काफी बंगाल के आजू बाजू वाले रीजन्स के अंदर बंगाल बिहार में अपना नोटवर्दी कंट्रीब्यूशन दिया है। अब साहित्य क्यों बनेगा पाल डायनेस्टी के अंदर, आप समझने की कोशिश करिए। Literature was a but obvious process that emerged out of the that emerged out of the institutions that were created by the Palas. पालों ने पांच अलग अलग जगह के ऊपर यूनिवर्सिटीज की स्थापना की। यूनिवर्सिटीज में टीचर्स और स्टूडेंट्स के बीच में संवाद होगा, रिसर्च होगा, मैन्युस्क्रिप्ट लिखी जाएगी, तो वहां से साहित्य बनेगा। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि कौन से ऑथर के द्वारा कौन सी बुक लिखी गई थी। तमिलनाडु बोर्ड के अंदर एटलीस्ट जितने भी ऑथर्स का नाम दिया गया है वो याद रखेगा। आपको पूछा जाता है कि which of the following personalities were related to Buddhism in the Pal period, और या which of the following personalities were related to Buddhism. कभी कभी सिंपल क्वेश्चन ऐसा आ जाता है कि इनमें से कौन सी पर्सनालिटी थी जो खाली बुद्धिज्म के साथ जुड़ी हुई है। तो यहां से आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि भाई कौन सी पर्सनालिटी थी और इनका क्या इंपॉर्टेंस था सर। ओके, तो वी विल फाइंड कि नालंदा और विक्रमशिला के अंदर बहुत सारे स्कॉलर्स आए थे।
ये स्कॉलर्स का नाम याद रखेगा सर, ओके, क्योंकि यूपीएससी ने यहां से एक आध बार सवाल भी पूछा गया है सर, ठीक है। This were the personalities and the scholars who were associated with the institution of Nalanda as well sir, ठीक है। तो आतिश, सरह, तिलोपा, धनशील, धनश्री, जीनमित्र, मुक्तिमित्र, पद्म मानव, विरोचन और शीलभद्र सर, है ना, ये सब के सब नाम याद रखिएगा सर। अब आप मुझे पूछोगे कि मास्टर हमको तो याद नहीं रहता है, हम क्या करें, तो भाई इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, याद रखना पड़ेगा सर, ओके ना, समझे कि नहीं समझे। सो, मैं ये नहीं कहूंगा कि भाई इसमें आपको kind of we will find कि कोई सॉल्यूशन है। इनफैक्ट आतिश को एक और नाम से पहचानते थे जिसे हम लोग कहते हैं दीपंकर सर, ठीक है ना, समझे। और इन्होंने तिब्बत के अंदर बहुत ही बुद्धिज्म को पॉपुलराइज किया है। आतिश दीपंकर के रूप में भी पहचानते थे और इन्होंने तिब्बत में आज का जो बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस है उसको पॉपुलर करने का काम किसी ने किया है तो आतिश ने किया है सर, ठीक है ना, समझे। तो आपको ये सब नाम पता होने चाहिए, you should know the names as well. The reason why you should know the names, उसके पीछे का कारण ही ये है कि उसका कारण ही ये है कि ये सब पर्सनालिटीज थे बुद्धिज्म के साथ जुड़े हुए सर, ठीक है ना, गेटिंग पॉइंट, ओके। अब इसमें आपको बहुत सारी, एक तो ऑथर्स आपको मिलेंगे जो बुद्धिस्ट स्कॉलर्स के रूप में आपको मिलते हैं, दूसरी इनके समय की बहुत सारी किताबों का नाम दिया गया है। जैसे एक किताब है अगम शास्त्र सर, है ना, ये किसके द्वारा लिखा गया है, गौड़पद के द्वारा सर, ठीक है ना, समझे। एक्चुअली कहानी आपको ये मिलती है कि पाल पीरियड में भले बुद्धिज्म का ग्रोथ हो रहा था, बट हमको ये भी देखने को मिलता है कि पाल पीरियड के समय के दौरान ही वी विल ऑल्सो फाइंड कि हिंदुइज्म और वैष्णविज्म का भी ग्रोथ हो रहा है सर, है ना। तो ऐसा नहीं था कि खाली और खाली कंप्लीटली बुद्धिज्म की ही कहानी आपको मिलेगी sir, getting on point, okay. And we will see कि इस पीरियड के समय पे हमें ये भी देखने को मिलता है कि भारत के अंदर जो हिंदू ट्रेडिशन है उसका भी ग्रोथ हुआ। ये हिंदू ट्रेडिशंस के अंदर प्रिसाइसली अगम शास्त्र नामक आपको बुक देखने को मिलेगी। ये अगम शास्त्र का इंपॉर्टेंस ये है कि ये मूलतः से शास्त्रों की जो अंडरस्टैंडिंग है, रिचुअलिस्टिक नॉलेज है, उसकी बात करता है। सो अगम शास्त्र was written by Swami Gaudapada sir, ठीक है ना, समझे, तो ये याद रखेगा। उसी तौर के ऊपर न्याय कुंडली करके एक बुक देखने को मिलेगी जो श्रीधर भट्ट के द्वारा लिखी गई है। अब आपको पूछा जा सकता है कि श्रीधर भट्ट कौन थे, इनका क्या कंट्रीब्यूशन है, किस तरह से वो पाल डायनेस्टी के साथ जुड़े हुए थे, तो वो भी आपको यहां से देखने को मिलेगी जिसके थ्रू हम लोग लिख सकते हैं। तो this is how you will find कि Hindu and Buddhist text both were compiled in the Pala period, ये भी आपको यहां से मिलता है। अब पाल डायनेस्टी में लिटरेचर में रिलीजियस लिटरेचर तो आपको मिलता ही है, याद रखेगा, but in the Pala dynasty we will also find some kind of secular literature being compiled. Secular literature जो मेडिसिन के अंदर से है, सेक्युलर लिटरेचर जो पॉलिटिकल हिस्ट्री को बयां करता है, वो भी हमको यहाँ से देखने को मिलेगा सर, ठीक है ना, समझे। इसी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ से मेडिसिन की टेक्स्ट के एक ऑथर देखने को मिलते हैं जिनका नाम है चक्रपाणी दत्त, सुरेश्वर गदाधर वैद्य एंड जिमुत वाहना। अब देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक मैं बता रहा हूँ सर, ठीक है। वी विल फाइंड जिमुत वाहना का बहुत ही इंपॉर्टेंस है। ये क्यों इंपॉर्टेंस है? क्योंकि भारतीय समाज के तहत, भारतीय समाज के तहत प्रॉपर्टी राइट्स और सक्सेशन राइट्स जो हिंदू फैमिलीज के अंदर ट्रेडिशनली चलते आ रहे हैं, उसके ऊपर एक सिस्टम है जिसे हम लोग कहते हैं दयाभाग सिस्टम। एक सिस्टम है जिसे हम लोग कहते हैं मिताक्षरा सिस्टम। मिताक्षरा सिस्टम में हस्बैंड की प्रॉपर्टी अपने संतानों को, अपने सन्स को, अपने डॉटर्स को, अपनी वाइफ को किन परिस्थितियों में मिल सकती है उसकी टर्म्स एंड कंडीशन लिखी है। Mitakshara, Mitakshara basically is a commentary by Vighneshvara. Vighneshvara basically author हुआ करते थे, ये वेस्टर्न चालुक्य में नीचे दक्कन में हुआ करते थे इलेवेंथ सेंचुरी में। उसी तौर के ऊपर पाल पीरियड में जिम्मुत वाहना करके एक ऑथर थे। जिम्मुत वाहना ने दयाभाग सिस्टम के ऊपर अपनी कमेंट्री लिखी है। Dayabhaga system is actually the system of the ancestral property and who shall get the property rights. इसके ऊपर ऑलरेडी यूपीएससी ने सवाल पूछ दिया था दयाभाग के अंदर कि दयाभाग और मिताक्षरा सिस्टम के बारे में सही क्या है। 2021 की प्रीलिम्स का अगर आप क्वेश्चन पेपर उठाओगे तो जिमुत वाहना नाम नहीं पूछा है यूपीएससी ने, बट यूपीएससी ने उनके सेंट्रिक जो कमेंट्री है जिसे हम लोग दयाभाग कमेंट्री के रूप में पहचानते हैं उसके ऊपर से सवाल पूछा था। और सवाल के अंदर आपको ये बताना था कि भाई इसका सिग्निफिकेंस क्या है सर, ठीक है। तो nowadays UPSC has been asking this kind of question, so we need to be aware about this part as well. And we will find कि इन सब के द्वारा अलग अलग प्रकार का लिटरेचर लिखा गया। तो इसमें किसी ने मेडिसिन के ऊपर लिटरेचर लिखा है, किसी ने शास्त्रों के ऊपर लिखा है, धर्मशास्त्र। जिमुत वाहना वाज अ ऑथर जिन्होंने बेसिकली धर्मशास्त्र सेंट्रिक राइटिंग लिखा था और कहा था कि भाई शास्त्रों के अंदर ये लिखी गई है कि किस किस तरह से किन कंडीशंस में कौन सी राइट्स के थ्रू इनफैक्ट है ना प्रॉपर्टी को इनहेरिट किया जा सकता है एक फीमेल मेंबर के द्वारा और एक डॉटर के द्वारा। वाइफ की प्रॉपर्टी राइट्स हस्बैंड के साथ किस तरह से वो ज्वाइंट होती है उसके ऊपर इन्होंने अपने ओपिनियंस दिए थे। अब ये हंड्रेड परसेंट फॉलो होगा कि नहीं होगा वो एक सेकेंडरी पोर्शन है, बट हमें ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि चक्रपाणी दत्त कौन थे, सुरेश्वर गदाधर कौन हुआ करते थे और जिमुत वाहना कौन हुआ करते थे। ये सब के सब संस्कृत स्कॉलर थे सर, ओके। अब आपको यूपीएससी ने ऑलरेडी एक बार सवाल पूछा है, तीन पर्सनालिटीज देके सवाल पूछा था कि इनमें से ये लोग कौन है। पूछा था कि they were authors, they were doctors, they were architects, they were Jain teachers, है ना। इस तरह से अलग अलग प्रकार के ऑप्शंस में गोल गोल घुमा के आपको सवाल पूछे गए हैं।
तो मेरा ये मानना है कि आप इस प्रकार के जो क्वेश्चन है उसको ढंग से करने की कोशिश करिएगा सर, ठीक है। दूसरी कहानी आपको ये देखने को मिलती है कि पालों के अंदर वज्रयान का बहुत डेवलपमेंट हुआ, और वज्रयान का डेवलपमेंट हुआ तो भारतीय तंत्रवाद की जो विद्या है वो बुद्धिज्म के अंदर चली गई। अगर आपको पता होगा कि हीनयान में बुद्ध को भगवान के रूप में मानते हैं, उसमें रिचुअलिस्टिक होती है। हीनयान से जब महायान, सॉरी महायान के अंदर बुद्ध को भगवान के रूप में मानते हैं, my bad, तो in Mahayana Buddha is seen as worshipped as a god sir, okay, उसमें रिचुअल्स होते हैं। हीनयान में तो बुद्ध को खाली और खाली आप देखने की कोशिश करोगे एक चेतना के रूप में, एक टीचर के रूप में, एक स्पिरिट के रूप में कंसीडर करते हैं, उसमें रिचुअलिस्टिक ट्रेंड्स आपको नहीं देखने को मिलते। बट जैसे ही हम लोग वज्रयान की बात करेंगे, वज्रयान में तंत्रवाद आ गया, जहां मंत्र और तंत्र के द्वारा बुद्ध को देखा जाता है और बुद्ध की जो शक्तियां थी वैसी ही शक्तियां गेन करने की कोशिश की जाती है। तंत्रवाद भारतीय समाज के अंदर एक वर्ग ऐसा था, there was a section of Indian population who used to follow that, so it entered into Buddhist traditions as well. During the Pal period तंत्रवाद के ऊपर वज्रयानिक ट्रेडिशंस के ऊपर से भी किताबें लिखी गई हैं, and that is one of the reasons we will find कि पाल पीरियड के अंदर आपको बहुत सारी बुद्धिस्ट तांत्रिक वर्क्स भी देखने को मिलेगी जो उस पीरियड में संस्कृत के अंदर से भी ट्रांसलेट की गई थी सर, ओके ना, समझे। And over a period of time हमें देखने को मिलता है कि इंडियन और टिबेटियन टेक्स्ट के अंदर भी हम लोग ये कह सकते हैं कि काफी सारा डेवलपमेंट हुआ। तो पालों के अंदर बहुत डाइवर्सिटी ऑफ लिटरेचर बन के आया है, इसमें बुद्धिस्ट लिटरेचर भी है, इसमें हिंदू लिटरेचर भी है, इसमें सोशल ट्रेडिशंस के बेसिस के ऊपर से भी लिटरेचर आपको देखने को मिलेगा। इसमें एक फोक सॉन्ग के ट्रेडिशंस बहुत फेमस है। ये फोक सॉन्ग के ट्रेडिशन को कहते हैं महिपाल गीत। ये याद रखेगा भाई, आर्ट एंड कल्चर के अंदर से सवाल आ जाएगा आपका सर, ठीक है ना। Now they will ask you question on art and culture. वो आपको पूछेंगे कि with reference to the Indian culture what is Mahipal Geet and what is it related to sir, है ना। भारतीय संस्कृति के दृष्टिकोण से महिपाल गीत क्या है और उसकी भारतीय संस्कृति के अंदर क्या महत्व है, इसके ऊपर बताइए सर, ठीक है ना, समझे। तो then UPSC will ask you question और तब उस पीरियड के अंदर आप गरबा करेंगे, वैसा मैं नहीं चाहता हूं, तो थोड़ा याद रखेगा सर, ठीक है। Mahipal Geet were a set of folk songs which are still popular on the King Mahipal, particularly in the rural areas of Bengal. तो इस बेसिस के रूप में पालों के अंदर हम लोग ये कहते हैं कि लिटरेचर एक्टिविटीज बहुत चली। अब देखिए कि पालों के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर हमारे पास इंफॉर्मेशन थोड़ी कम है, और एडमिनिस्ट्रेशन के साथ साथ जब हम लोग इकोनॉमी की कंडीशन देखते हैं तो पालों के अंदर हमें एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी देखने को मिलेगी जिसे हम लोग कहते हैं फ्यूडलिज्म का दौर। मैंने आपको पहले भी कहा था कि पोस्ट गुप्ता का पीरियड को भारतीय इतिहासकार एक नए दृष्टिकोण से देखते हैं और हमेशा ये कहते हैं कि ये जो पीरियड है ये फ्यूडलिज्म का पीरियड है, ये सामंतवाद का पीरियड है। अब ये फ्यूडलिज्म आया कहाँ से है, है ना, और ये कहाँ से निकल के उभर के आया है। तो फ्यूडलिज्म बेसिकली दर्शाता है कि लैंड बेस्ड सोशियो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिस्टम।
जहां लैंड के आधारित ही एक क्लोज्ड एस्टेट बनाने की कोशिश की जाती है और उसका जो एक मालिक होगा या इसका जो ओनर होगा वो उसके अंदर में आए हुए जितने भी किसान हैं उनको पकड़ के रखेगा और कहेगा कि भाई तुम यहाँ पे काम करो। कभी कभी ये होगा कि राजा के हाथ में लैंड कंट्रोल ना रह पाए तो ये राजा आगे पास ऑन करके और छोटे छोटे जमींदारों को ग्रो कराएगा और वहां से लैंड बेस्ड इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिस्टम होगी। अल्टीमेटली ये फ्यूडलिज्म का आउटकम ये रहता है कि किसानों का शोषण बहुत होता है, क्योंकि राजा ने जमींदारों को दी, जमींदार छोटे जमींदार को देगा, वो छोटा जमींदार किसी और को पास ऑन करेगा। सामान्य रूप से सोन पापड़ी के रूप में इसको पहचानते हैं। तो ये जो सिचुएशन क्रिएट होती है लैंड बेस्ड इकोनॉमिक और सोशल और पॉलिटिकल ऑर्डर, इसमें अल्टीमेट सबसे लोएस्ट हायरार्की के अंदर कोई आएगा तो वो किसान आएगा, और किसान आएगा तो किसान का शोषण हो रहा है। पाल पीरियड के अंदर किसानों का एक विद्रोह होता है सर, है ना, समझो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। There is a rebellion in the Pala period, याद रखेगा। ये जो रिबेलियन है इसको कैवर्त रिबेलियन के रूप में पहचानते हैं। क्या कहते हैं? Kaivarta rebellion sir, very important for us. Okay, we will see कि this is seen as the first peasant rebellion in the history of ancient India. ये किसानों का विद्रोह हुआ करता था और ये किसानों का विद्रोह इसी के कारण हुआ क्योंकि सामंती अर्थव्यवस्था और राज्य व्यवस्था, फ्यूडल बेस्ड इकोनॉमिक और सोशल ऑर्डर्स जिस तरह से डेवलप हुए, इन सब के कारण पालों की जो पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन है वो नहीं चल पाई। And all this things led to a condition where we will find कि how the issue will tape up and over a period of time हमें देखने को मिलता है कि इसको हाईलाइट किया गया। ये जो पीजेंट रिबेलियन है और ट्राइबल रिबेलियन है, ये संध्याकर नंदी के द्वारा लिखा गया था सर। ओके, इन्होंने पाल राजा रामपाल के ऊपर एक बायोग्राफी लिखी थी जिसका नाम था रामचरितम। रामचरितम या रामचरिता भी कहते हैं। चरिता इसके लिए क्योंकि बायोग्राफी है, जैसे हर्ष की बायोग्राफी बाण भट्ट ने लिखी थी, जिसे हम लोग देखते हैं हर्षाचरिता के रूप में, या इसके पहले भी अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो अश्वघोष ने बुद्ध की चरिता लिखी थी, बुद्ध चरिता। वैसे ही रामपाल करके पाल डायनेस्टी के सबसे आखिर के राजा थे, या सेकंड लास्ट राजा के रूप में कंसीडर करते हैं। इनके समय पे संध्याकर नंदी करके एक ऑथर थे। इन्होंने इनफैक्ट बताने की कोशिश की थी कि रामपाल ने कैसे जंगल के और आजू बाजू के विस्तारों के राजा को अपने अंडर में लिया, but over a period of time we will see कि द पीजेंट्री गॉट एक्सप्लॉइटेड, और पीजेंट्री का जब एक्सप्लॉइटेशन हुआ तो इन्होंने रिबेलियन किया। पाल पीरियड को ऐसे तो बुद्धिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही सिग्निफिकेंट देखा जाता है, पर पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हमें ये देखने को मिलेगा कि पाल पीरियड एक ऐसा पीरियड था जहां एक पॉलिटिकल वीकनेस डेवलप होती है after the emergence of certain kings, and we will find कि Pals could not consolidate over Kannauj, और ये 250 साल तक या 200 साल तक कन्नौज जीतने के चक्कर में बंगाल को सेफगार्ड नहीं रख पाए। और इसी का ही परिणाम था कि इनके समय पे किसानों का भी विद्रोह हुआ और इन्हीं से ही सेना डायनेस्टी का ओरिजिन होता है और पाल पीरियड जो है वो अल्टीमेटली we will see के टॉपल करके सेनास पावर के ऊपर आएंगे सर। ओके, तो यहां से हमें क्लैरिटी होनी चाहिए कि पाल पीरियड का पॉलिटिकल हिस्ट्री ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, इनका कल्चरल हिस्ट्री बहुत है। नालंदा जैसी यूनिवर्सिटीज, इतने सारे स्कॉलर्स को बुलाना, वहां पे उनको रखना, इनको पैट्रोनेट देना, साउथ ईस्ट एशिया के अंदर जो राजा थे, मैंने आपको बताया कि जो किंग हुआ करते थे precisely in in the form of the Shailendra dynasty, उनके साथ नालंदा के साथ एक विहार की स्थापना करवाना, और साथों साथ जिस तरह से मैंने आपको बताने की कोशिश की कि इनके द्वारा पांच महाविहारों की जो सर्किट चलती थी, ये सर्किट भारतीय बुद्धिज्म हिस्ट्री का सबसे पीक पीरियड माना गया है। इतना तो प्राचीन भारत के अंदर भी बुद्धिज्म डेवलप नहीं हुआ था कोई एक विशेष डायनेस्टी के द्वारा जो पालों ने किया था। और इसके लिए ही यूपीएससी ने आपको मुख्य परीक्षा के अंदर सवाल पूछा कि the Pala period is known as the most significant period in the history of Buddhism in India, है ना, समझे? तो आप देखिए कि how UPSC is asking questions. मैं आपको, आप में से बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि pratik nayak ने तमिलनाडु बोर्ड की बुक को इतना डिटेल में क्यों पढ़ा है, क्योंकि मेरा ये मानना है कि एक बार पढ़ो पर रगड़ के पढ़ो, एक बार अच्छी तरह से सब्जेक्ट को और टॉपिक को समझ जाओ, फिर उसको रिवाइज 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 और रिवाइज ही करते रहना है। यहां से क्लास के अंदर आपको फैक्ट मिल गई है, इंफॉर्मेशन मिल गई है, बुद्धिस्ट स्कॉलर्स के नाम मिल गए हैं, बुक्स के नाम मिल गए हैं, तो आपको कुछ और नहीं करना है, अब उनको कंपाइल कर देना है, अपने नोट्स के अंदर लिख देना है। इसकी मैं कंपाइल्ड पीडीएफ अपलोड कर दूंगा आफ्टर सम डेज, ओके ना। जैसे ये टॉपिक्स खत्म होंगे तो what I do, I upload a compiled PDF जहां everything will be under single roof, वो अवेलेबल करवा देंगे, तो आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी and it will be greatly beneficial to you guys as well sir. खैर, तो इस तरह से पाल डायनेस्टी की हिस्ट्री रही है। होपफुली हम लोग ने आज आपको पाल के बारे में पढ़ाया है, कल आगे कंटिन्यू करेंगे और नालंदा राष्ट्रकूटों के बारे में देखेंगे और अल्टीमेटली we will see कि एंशिएंट इंडिया का जो लास्ट फेज है उसको कंक्लूडिंग स्टेज के ऊपर लेके जाएंगे सर। ओके, कंक्लूडिंग स्टेज का मतलब यह है कि भाई हम लोग फिर 750 टू 1000 और 1000 1200 और जो साउथ इंडिया वाला जो हिस्ट्री बाकी है चालुक्यज और पल्लवाज, इसके ऊपर चर्चा करते हुए खत्म करेंगे सर। ठीक है, तो आज इतना रखते हैं। Let us keep this much things in today's session and I still feel that कि अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो आप हमारे लाइव क्लासेस में जुड़िए। ये पाल डायनेस्टी को ऐसे ही समझाया है, कुछ इन्फॉर्मेशन 19-20 होती है, but I do not differentiate between the YouTube and the plus classes. I make sure कि मैं यूट्यूब पे भले लिमिटेड करवा पाऊँ, पर उसकी क्वालिटी, उसकी डेप्थ, अगर यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो कैंडिडेट कोई भी हो, they should be able to attempt. Our intention is to provide the highest quality of education, be it at any platform, be it on YouTube, be it on the special classes, be it on the plus classes. Plus classes का फ़ायदा यह है कि वहाँ लाइव क्लासेस होते हैं, इंट्रैक्शन हो पाता है, कमेंट्स में आपकी पढ़ सकता हूँ, आपके डाउट्स ले सकता हूँ, आपके साथ ऑडियो में डिस्कशन कर सकता हूँ, मेन तो जहाँ ऑडियो बेस्ड डिस्कशंस भी पॉसिबल है सर। ओके, तो इसी के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप जुड़िए हमारे साथ एंड आपको कोई क्वेरी है तो ये कॉल करिएगा ये नंबर के ऊपर। Subscription लेते समय ये कोड को ना भूलना, और इनफैक्ट अभी बहुत डिस्काउंट चल रहे हैं, बेहतरीन डिस्काउंट्स है, इसका भी लाभ उठाइए। Like, share and subscribe to this platform. I'll see you in the next session. Till then, keep studying. Thank you very much. Let's crack it. Jai Hind.